एग्ज़ाम दे दो और फिर उसके बाद होगा क्या? रिज़ल्ट पे रोक लग जाएगी। और अब फिर नया क्या होने वाला है कि जब एग्ज़ाम होने वाला है, सारी तैयारी कर ली है तो एग्ज़ाम पर रोक लग जाती है। आ, मैं आपको ये बता दूँ कि बिहार शिक्षक बहाली जो है, इसमें B.Ed वालों को रोक लगने की संभावना है, रोक लगी नहीं है। तो ये हम कह सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस चीज़ को समझना कि रोक लग सकती है, ठीक है? तो इस चीज़ को क्लियर रखना है, रोक लगी नहीं है, रोक लग सकती है और ये पूरी तरह से निर्भर करता है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आता है। तो आखिरकार ये हमें मतलब ये जो मेंटल टॉर्चर हो रहा है ना, ये क्यों हो रहा है, इस पे हम लोग को विचार करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता। हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है? जितने भी कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो मैं B.Ed वालों की तरफ़ से नहीं बोल रही हूँ, मैं डीएलएड वालों की तरफ़ से नहीं बोल रही हूँ, मैं ये सभी मेहनत करने वालों की तरफ़ से बोल रही हूँ कि आखिर जितने भी मेहनत करने वाले बच्चे हैं वो क्यों पिस रहे हैं इन सब की चीजों में? ये सारी चीजें जनरेट होती हैं, फिर उसके बाद खुद ही फिर उस पर विचार होता है कि ये चीज ऐसे होगा, वो चीज ऐसे होगा, B.Ed वालों को फिर शामिल किया गया, फिर उन्हें हटा दिया गया, फिर अब क्यों हो रहा है ऐसा, क्यों हो रहा है? कभी आपने आपसे पूछा है आप सबने कि आखिर ये टॉर्चर, ये मेंटल प्रेशर हम लोग कब तक बर्दाश्त करेंगे? केवीएस में भी यही हुआ। आखिरकार कितने बच्चों का जो है मानसिक तनाव से कितने न जाने कितने बच्चे गुजर रहे हैं कि उनका रिजल्ट नहीं आया, वो एग्जाम में बैठ गए। पीआरटी वाले जो डीएलएड वाले हैं उनकी क्या गलती है? चलो डीएलएड वाले तो जेन्युइन है ना वन टू फाइव में, अगर आपको यही लगता है तो उनकी क्या गलती है? अरे B.Ed वालों को भी पहले ही बता देते हैं आप, उन्होंने सारा मेहनत कर लिया, सारा जी जान झोंक दिया। टीजीटी का सिलेबस तो अलग होता है, बी और वन टू फाइव का सिलेबस अलग होता है, उन्होंने भी जी जान लगा के मेहनत किया। भाई चीजें क्रिस्प और क्लियर क्यों नहीं है? अब बात आती है होंगे और अब अचानक से बीच में ये बात आ जाती है, डीएलएड वालों के इमोशन से खेला जा रहा है, B.Ed वालों के इमोशन से खेला जा रहा है। इस ये ये जो हो रहा है ना, इसमें कोई भी खुश नहीं है। कभी एग्जाम रुक जाती है तो कभी रिजल्ट रुक जाता है, कभी एग्जाम की रिजल्ट मतलब एग्जाम की रिजल्ट आने वाली रहती है तो रुक जाती है। तो अब सिचुएशन फिर से कुछ ऐसा ही आ गया है कि बिहार के प्राथमिक शिक्षक में शिक्षक नियोजन की जो, और अब जब तक इस पे जो है रिजल्ट क्लियर नहीं हो जाता है, जब तक इस पे एक फाइनल कोर्ट ऑर्डर नहीं आ जाता है कि आ, जो है B.Ed वाले रहेंगे वन टू फाइव में या डीएलएड वाले रहेंगे वन टू फाइव में, तब तक कुछ भी कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल है, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। और ये जो कोर्ट सिस्टम है इतना धीरे चलता है ना भाई साहब, इतना धीरे चलता है ना कि भाई कुछ कहना ही इसमें कुछ कहा ही नहीं जा सकता। कभी कोई एब्सेंट हो जाते हैं, कभी कोई लॉयर नहीं आए, कभी जज ही नहीं, जज साहब ही नहीं बैठे। सिमिलरली अभी अगस्त में रिजल्ट आने वाला है इस चीज़ का कि भाई वन टू फाइव में B.Ed रहेंगे कि डीएलएड रहेंगे, और अगर फिर से कुछ कोई एब्सेंट हो जाते हैं या किन्हीं की भगवान न करे तबीयत खराब हो जाती है तो फिर से इस पे स्टे लग जाएगा और फिर से वो फाइनली आगे जाते जाएगा। और इसी तरह से हमारे जो बच्चे हैं वो टॉर्चर होते रहेंगे। मेंटल टॉर्चर है ये, एक तरह से मेंटल प्रेशर है, क्योंकि कोई भी एग्जाम की तैयारी हम करते हैं अपना जी जान लगा के करते हैं, मेहनत के लगा के करते हैं, हम अपनी तरफ से कोई गलती नहीं करते। न जाने ऐसी क्या गलती हो जाती है ऐसे क्या हमारे किस्मत में दोष है जो आ, हर बार कोई ना कोई कहते हैं ना अड़ंगा लग जाता है हर बार कभी रिज़ल्ट में कभी एग्ज़ाम में और इससे ना जाने हमारे कितने फैमिली प्लान्स बहुत सारी चीज़ें जो हमने अपनी लाइफ में डिसाइड कर रखी हैं वो सब जो है आ, मतलब उन सबको भी हमें साथ साथ हमारी फैमिली भी झेलती है तो बहुत सारी चीज़ें हैं इस चीज़ों को समझने की ज़रूरत है। क्या आप लोग को लगता है कि ये फाइनल ये यार ये खत्म हो क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ़ से जब तक फाइनल नहीं आएगा तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता। अगर आपका भी मन है कि ये चीज़ अब खत्म हो, अब बहुत हुआ तो आपको कोई ना कोई स्टेप उठाना ही पड़ेगा। या तो आपको ट्विटर कैंपेन करना होगा, या तो आपको इंस्टाग्राम पे कोई पेज बना के इस चीज को सोशल करना होगा कि इस तरह से नहीं चलेगा, क्योंकि हम सब मेहनत कर रहे हैं, हम सब जी जान लगा करके किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो अभी डीएलएड वालों को कोई इश्यूज नहीं है, लेकिन B.Ed वालों के लिए एक कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम जो है वो खड़ा होकर सामने आ रहा है। अब इसमें बस मैं यही कह सकती हूँ कि आप लोग अपने लिए आवाज़ उठाएँ, डीएलएड वाले भी, क्योंकि इसमें आप लोग को लग रहा है कि डीएलएड वाले हैं B.Ed वाले हैं, यार दोनों पिस रहे हैं। क्योंकि अभी देखो केवीएस पीआरटी का रिजल्ट रुक गया, तो इसमें हम तो ये नहीं कह सकते कि B.Ed वाले दोषी हैं, डीएलएड वाले डीएलएड वाले को भी तो बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। जो डीएलएड वाले हैं उनकी क्या गलती थी, चलो भाई वो तो वन टू फाइव के लिए पढ़ाई किया था ना उन्होंने। अब B.Ed वाले हैं तो उनकी भी क्या गलती थी भाई, आपने पहले तो एग्जाम देने से क्यों नहीं रोक दिया, आपने तो एग्जाम दिलवा दिया, उसी समय बोल देना था ना। तो भाई जितने भी पक्ष है ना सभी दुखी हैं, कोई खुश नहीं है इस चीज से। भाई रिजल्ट लाओ यार, क्लियर करो हर चीजों को, बच्चों को थोड़ा राहत मिलेगा। बहुत ज्यादा अब तो लग रहा है रिजल्ट, मेरी कमेंट मैंने लास्ट वीडियो डाली, सारा कमेंट था मैम रिजल्ट कब आएगा, मैम रिजल्ट कब आएगा, आएगा भी कि नहीं आएगा। अब ऐसे प्रश्न आ रहे हैं, ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि भाई अब आएगा भी कि नहीं आएगा, वो वाली बात आ गई है। तो ऐसा ये अनप्रिडिक्टेबल सिचुएशन हो रहा है, चीजों को क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं यही कहती हूँ कि आप लोग अपना हिम्मत मत हारो, सब्र रखो, और सब्र का फल हमेशा मीठा होता है। मैं यही कहूंगी। कहने को कहावत तो बहुत पुरानी है बट बहुत काम आएगी इस वक्त, ठीक है। आप लोग सब्र रखिए, पेशेंस रखिए, अगर आपने मेहनत की है तो आपको उसका रिजल्ट जरूर मिलेगा और देर सवेर मिलता ही है। बहुत सारा क्वेश्चन आ रहे हैं मुझे कि अगर B.Ed वालों को हटा दिया जाता है तो कट ऑफ किया जाएगी। आ, मैं कोशिश करूंगी वीडियो बनाने की। मैं यही चाहती हूं कि समझौता इस तरह से हो जिसमें ना कि B.Ed वाले दुखी हो ना कि डीएलएड वाले दुखी हो, कोई एक मिडवे निकालिए जिससे कि बच्चों में लड़ाई ना हो जाए, क्योंकि फिर कोई अगर आ जाए ऑर्डर, फिर से चैलेंज, फिर से उस पर मुकदमा एंड ऑल that, मैं भी नहीं चाहती कि इतना ये मामला आगे जाए। आ, सब लोग जो है आप सबसे मेरे यही आ, मतलब आप सबसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि धैर्य बना के रखें आ, और अच्छे से जो भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो करो। और फिलहाल जो इस पे आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि वन टू फाइव में B.Ed या डीएलएड किसको रहना चाहिए। अपनी अपनी राय ज़रूर रखिएगा और मेरी तरफ से मैं सबके जो ओपिनियन है सबको रिस्पेक्ट करती हूँ, क्योंकि आप सब मेहनत करते हो, सभी पढ़ाई करते हो, तो जो लोग भी पढ़ाई कर रहे हैं कोई भी मेहनत कम नहीं कर रहा है। बा, बाकी रिजल्ट तो वक्त बताएगा ही कि क्या होने वाला है। और दिल थाम के बैठिए, कब रिज़ल्ट आता है, उम्मीद तो अगस्त में है, बाकी तो देखा जाएगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ़ इतना ही, मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।